यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ कॉंग्रिस के राना गुर्जीत सिंग ने इस्तिफा दिया है इस वक्त की बड़ी खबर पंजाब से इस्तिफा दे दिया है पंजाब से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें सिंचाय और बिजली मंत्री पंच से इस्तिफा दिया है राणा गुर्जीत ने राणा गुर्जीत ने सियम अमरेंदर सिंग को अपना इस्तिफा भीजा है बड़ी खावार इस वक्त के आपको बता रहे हैं पंजाब से आ रहे हैं जहाँ पर कोंगरिस के राणा गुर्जीत सिंग ने इस्तिफा दे दिया है अपना इस्तिफा उन्होंने सीम को भेजा है सिचाय और बिजली मंत्री पर से इस्तिफा दिया है हमारे समवादता जितेंदर सबर्वाल इस वक्त फोल लाइन से जुड़ गए है जतेंदर क्या कुछ जानकारी है आपके पास क्यों दिया गया इस्तिफा इस बात का पता चला के कमें जो चम से 오टारा को Tapi सयुड़ गए है कbach कोई क्यूल करने का घजडर दोके प्तों अबहां बन गया था और मजबूरी आपना जो के स्तिफा है और हमने दर इंडर सिंग को बेजा के मंत्रिंग कि यह जो स्टीफी की जो चर्चाय जो गर्म जरूर है पर अभी तक कि जे मन जे नहीं मालूम हो पाया कि उनका स्टीफा मंजूर हुआ है कि नहीं हुआ है क्योंकि आज कैप्टन अमरेंदर सिंग ने महाली भी आना था और शयाद यह दोरा रद भी हो जाए और इसी को लेकर कहीं न कहीं उनको मनाने की जोशिश की जा रही है कि वह अपना स्टीफा वापस ले ले और सुत्रों से मैं पता चला है कि इनकी आपस में बैटके अराम से को बाचीत भी हो रही है हो सकता है कि कैप्टन साब के दारा मनाया जाए कि पर अमरेंदर जारा कि आपा स्टीफा लेले जे सिर्द्द adapt इन सिंचाई और बिजली विभाग दिया गया था गुरजीत को लेकिन अब कितना बड़ा जटका माना जा सकता है कॉंग्रेस के लिए ason वेखिंगोदे के लिए जटका माना जा सकता है क्यों thrilled लावा जब पहली बार जो रेट की खड़ों को लेके निलामी के उपर जो एक खान सामा है, इनका खाना बनाने वाला, उनके उपर बात चली थी कि उनके नाम पे बहादुर के नाम पे इनों ने खड़ ली थे, उसके बाद इनके उपर निशाने तेज हो गये थे, और तेज उनके ड्रग केस में उनका नाम आया था, तो इनके कांगर्स के मंत्रियों ने भी उपर एक तरह से अटैक किया था, इसको लेके सुखवाब सिंख खेरा ने भी प्रेस कॉन्फरनस की थी, और कई जगह पे इनोंने यही दिमांड भी रखी थी, और प्रेस कॉन्फरनस की थ है, अब देखना जी बात जी होगी कि कैप्टन अमरेंदर सिंख जब इन से मुलाकत करते हैं और उसके बाद इसका क्या नतीजा निकलता है, और यहां तक हमारी सीनियर नेताओं से बात हुई है, कुछ मंत्रियों से भी बात हुई है, और सीनियर पत्रकरों से भी बात पी, कहने का मतलब यह हुए है कि उनका जो स्टीफा है, जो रोधियों के कहने पे उनने अब स्टीफा तो अपना सोब दी है, अब उनका स्टीफा लेना है कि नहीं मंजूर करना है, और वो कैप्टन अमरेंदर सिंग के हाथों में उनके अपने निर्भर करता है बहुत बहुत है शुक्रिया जी चेंदर इस जानकारी के लिए